नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण सेशन लेकर आए हैं आपके सामने। जैसे कि आपने देखा कि मैंने आईसीआर का क्वेश्चन पेपर आपको कराया, जिसके काफ़ी सारे क्वेश्चन में बदलाव आपको देखने को मिला। बदलाव 2022 में मैं शुरुआत से ही काम कर रहा हूँ, लगातार मैं आपको वो अपडेशन देता जा रहा हूँ। आज की इस क्लास में हमने ने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पकड़ा है जो है time and work. ठीक है, पूरा सभी एग्जाम का निचोड़ मैंने देखा और मैंने ये देखा कि यार एग्जामिनर की साइकोलॉजी क्या है, एग्जामिनर किस बेस पे क्वेश्चन बना रहा है। तो मैंने केवल देखिए क्या किया है, केवल सात क्वेश्चन बनाए हैं, ठीक है, और ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। आप चाहे C H S L, C G L, M T S, railway, question expected है, ये बड़ी बात नहीं है। बात बड़ी ये है कि इसके अंदर जो बदलाव, जो थिंकिंग आ रही है, वो आपको अडेप्ट करनी है। मैं नहीं कहता कि ये क्वेश्चन करके जाओ सेम क्वेश्चन आ जाएंगे या फिर यही क्वेश्चन करके जाओ। इसके अंदर जो सोच इस्तेमाल हो रही है ना, वो किताबों में नहीं है, ठीक है, और वो आने वाला बदलाव है। और आपको मैं ये भी बताऊंगा इसमें बदलाव क्या है। आइए देखते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपके सामने ये, ए किसी काम को 20 दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकता है। एक साल बाद ए की क्षमता इतनी कम हो जाती है, बी की क्षमता इतनी बढ़ जाती है, तो ए और बी मिलकर एक साल बाद उस काम को कितने समय में करेंगे। देख रहे हैं ध्यान से आप, ए की जो क्षमता है और बी की जो क्षमता है, ए की जो क्षमता है अट्ठाईस चार बटे सात कम हो रही है, यानी जो क्षमता उसकी सात थी अब वो पांच हो गई, यानी उसे जो समय पहले पांच लगता था तो अब उसे सात समय लगेगा। पांच की वैल्यू आपको बीस दे रखी है तो सात की वैल्यू कितनी आ गई, अट्ठाईस, यानी अब उसे अट्ठाईस दिन लगने वाले हैं एक साल बाद, क्योंकि उसकी क्षमता कम हो गई है। अब बात करते हैं बी में। बी की अगर आप देखें तो एफिशिएंसी इतनी बढ़ गई है, सात से एक बटा सात, यानी चौदह से पंद्रह हो गई है, तो समय जो है पंद्रह से चौदह हो जाएगा। पंद्रह की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, तीस दे रखी है, चौदह की कितनी आ जाएगी, अट्ठाईस आ जाएगी, ठीक है। अब उसने पूछा है दोनों मिलकर अगर काम करते हैं तो काम कितने दिन में करेंगे, अट्ठाईस दिन में ये करता है, अट्ठाईस दिन में ये करता है, दोनों मिलकर कितने दिन में कर देंगे, अट्ठाईस बटे दो यानी चौदह दिन में। और यही एग्जामिनर ये भी कर सकता है कि दोनों मिलकर, ध्यान से सुनिएगा, दोनों मिलकर बयालीस सही छह बटा सात प्रतिशत काम कितने दिन में करेंगे, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिए कि अगर ये पूछता है तो क्या करेंगे, तीन बटे सात से गुणा कर दूंगा मैं इसे, तीन बटे सात से गुणा कर दूंगा, छह आंसर आ जाएगा। तो आप बदलाव देखिए, बहुत बड़ा बदलाव नहीं है, ध्यान से देखिए। और ऐसा क्वेश्चन बुक में नहीं मिलेगा आपको।
पहला ये बोला ए इतने दिन में, बी इतने दिन में, उसने बोला कि ए की क्षमता चेंज हो रही है एक साल बाद, बी की क्षमता चेंज हो रही है एक साल बाद, एक की कम हो गई एक की बढ़ गई। फाइनली उसने पूछा कि एक साल बाद जब वो काम करते हैं तो मिलकर कितने समय में करेंगे, या ये भी पूछ सकता है कि काम का कुछ प्रतिशत कितने समय में करेंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आएंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, जो देखने में आपको बहुत बल्कि लग रहा होगा, क्योंकि इस तरीके का लिखा हुआ कभी क्वेश्चन में देखते नहीं है हम। ठीक है, हमने तो आज तक ये पढ़ा है दो तिहाई काम इतने दिन में करता है, पाँच बटे सत्रह काम इतने दिन में करता है, छियासठ दो बटा तीन प्रतिशत काम इतने दिन में करता है, या चौदह दो बटे सात प्रतिशत काम इतने दिन में करता है। पर ये डाटा कुछ ज्यादा हो गया है ना, और ज्यादा कुछ भी नहीं है। सबसे बड़ी बात ये, ध्यान से देखिए, बाईस दो बटा नौ का मतलब क्या होता है, दो बटा नौ किसका, नौ बटे दस का। तो दस में से दो काम करता है और दो काम करता है बीस दिन में, तो दस काम करेगा कितने दिन में, सौ दिन में। ये तो बहुत आसान है, कुछ है थोड़ी इसके अंदर, पर लिखा इस तरीके से है, ये बदलाव है। अब बी की अगर बात करता हूं, अट्ठारह दो बटे ग्यारह यानी दो बटे ग्यारह हो गया, इसका बाईस बटे पच्चीस अगर मैं निकालता हूं तो कितना आ गया, चार बटे पच्चीस। चार की वैल्यू दे रखी है चालीस, पच्चीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ढाई सौ। ठीक है, तो यानी ए अकेला उस काम को सौ दिन में करता है, बी अकेला उस काम को ढाई सौ दिन में करता है, और दोनों मिलके अगर उस काम को करेंगे तो कितने दिन में करेंगे, पाँच सौ बटा सात दिन में करेंगे। पाँच सौ बटा सात कहां पर है, सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। इसी को एग्जामिनर और भी ट्विस्ट कर सकता है, वो ये बोल सकता है कि ए और बी मिलकर पूरे काम का साठ प्रतिशत, देखिए एग्जामिनर की साइकोलॉजी समझिए, ये ये भी हो सकता है उसने जो कंप्लीट वर्क लिखा है, ठीक है, उसने जो कंप्लीट वर्क लिखा है, ध्यान से देखिएगा, वो इसे लिख सकता है कंप्लीट को, तो दोनों मिलकर तैतीस एक बटा तीन प्रतिशत of seventy five percent of of forty percent of ten times the work. ये मैंने खुद ही बना लिया। एक तिहाई इसका मतलब क्या होता है, एक तिहाई इसका मतलब क्या होता है, तीन चौथाई इसका मतलब क्या होता है, चार बटे दस, और इसका दस गुना यानी ये वन आ गया। ठीक है, यानी वो पूरे काम को इस तरीके से लिख के आपको दे सकता है। ठीक है, इस चीज के लिए तैयार रहिए। और ये कोई चीज बहुत बड़ी नहीं है, ऐसा नहीं है ऐसा करने से क्वेश्चन कैट का क्वेश्चन बन गया, मैट का क्वेश्चन बन गया, ऐसे बदलाव एग्जामिनर दे रहा है। ठीक है, आईसीएआर के भी मैंने दो क्वेश्चन लिए हैं, दो क्वेश्चन मतलब आईसीएआर के कॉन्सेप्ट पे लिए हैं। ठीक है, मैं दिखाऊंगा आपको कि पेपर में आ रही हैं ये चीजें। अगला क्वेश्चन आता है मेरे सामने ये, अब हमने ये पढ़ा था ए इतना काम इतने दिन में करता है, बी इतना काम इतने दिन में करता है, ये तो कॉमन सी चीज है। चलिए अब उसने बोला आगे कि एक तिहाई वर्क किया ए ने एक्स दिन में, बी ने दो बटा सात काम किया वाई दिन में, आपको एक्स प्लस वाई निकालना है। तो आपने इस तरीके से डाटा जरूर देखा होगा अगर आप ट्रेंड में हैं, ट्रेंड में मतलब आप ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं अगर, ठीक है। देखिए ध्यान से, यहाँ कितना काम कर रहा है दो बटा पांच, यहाँ कितना कर रहा है एक बटा तीन। तो दो बटा पांच और एक बटा तीन का अगर मैं अनुपात निकालता हूं तो कितना आ गया, छह पांच आ गया। अब छह काम कितने दिन में करता है वो अट्ठारह दिन में, तो पांच काम कितने दिन में करेगा, पंद्रह दिन में। ये आ गई मेरी एक्स की वैल्यू, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूं, ये बात हुई ए की, अगर बात आती है बी की, बी क्या करता है पांच बटे चौदह काम करता है और करवाना कितना है दो बटा सात, तो पांच चार आ गया। पांच काम करने के लिए उसे पच्चीस दिन लगते हैं, चार काम करने के लिए कितने दिन लगेंगे, बीस दिन लगेंगे। ये वैल्यू आ गई y की। और पूछा गया है x plus y, x plus y का मतलब हो गया पैंतीस, पैंतीस का मतलब हो गया बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये भी हो सकता है एग्जामिनर यही पूछ ले x प्लस वाई की जगह कि आपको x plus y upon x minus y का अनुपात निकालना है, या फिर वो ये पूछ ले कि two x plus three y की वैल्यू क्या होगी। तैयार रहना भाई इन सब चीजों के लिए, ठीक है। एग्जामिनर ये भी बोल सकता है कि ये बताइए कि x minus y is what percent of x plus y. ये सारे बदलाव मैं आपको समझा रहा हूं, इस चीज को लेके जाइए, ठीक है। एल्जेब्रा में भी एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है, पता है आपको, मैं कराऊंगा जब एल्जेब्रा का बदलाव कराऊंगा। तो यहां पर ये हो गया कि x माइनस वाई अगर आप करते हैं या y माइनस एक्स करते हैं, y माइनस एक्स कर देता हूं इसे, ठीक है। तो y माइनस एक्स अगर आप करते हैं तो कितना आ गया पांच, और ये कितना आ गया पैंतीस, पांच बटे पैंतीस यानी एक बटा सात, एक बटा सात होता है चौदह सही दो बटा सात परसेंट। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से चेंज हो जाएगा, ठीक है। और ये किताबों में नहीं है पर ये पेपर में मिलेगा, और कोई बहुत बड़ी चेंज नहीं हुई इसके अंदर, बहुत बड़ा डिफिकल्टी लेवल नहीं बढ़ा। एग्जामिनर क्या करता है, प्रीवियस क्वेश्चन को ही ट्रांसफॉर्म करके देता है, ठीक है, जो देखने में नया लगे पर कॉन्सेप्ट उसका बिल्कुल सेम हो वैसा ही। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, ए किसी काम का पांच गुना काम कर, देखिए हमने ये तो पढ़ा है कि ए किसी काम को इतने दिन में करता है, बी इस काम को उतने दिन में करता है, तो ए और बी मिलकर उसका सात गुना काम कितने दिन में करेंगे, ऐसा हमने पढ़ा है, ठीक है, या उसका इतने परसेंट काम कितने दिन में करेंगे। यहां हमने डाटा ही डायरेक्ट नहीं दिया, ए किसी काम का पांच गुना करता है सात दिन में, तो पूरे काम को करेगा कितने दिन में, सात बटा पांच दिन में। तो जो सीधा मैं इंफॉर्मेशन लिखता कि भाई ए किसी काम को सात बटा पांच दिन में करता है, तो मैंने सीधा नहीं लिखा, इस तरीके से लिखा। बात करते हैं बी की, तो आठ बटा छह आ जाएगा, जिसे मैं चार बटा तीन बोल सकता हूं। ये ए का काम है, ए इतने दिन में, बी इतने दिन में। अगर आप एलसीएम लेते हैं, सात और चार का एलसीएम आ गया अट्ठाईस। जब फ्रैक्शन का एलसीएम लिया जाता है तो ऊपर वाले का एलसीएम, नीचे वाले का एचसीएफ। तो अब अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं, अट्ठाईस बटे सात बटे पांच यानी बीस आ गया, अट्ठाईस बटे चार बटे तीन यानी इक्कीस आ गया। तो दोनों अगर मिलते हैं तो इकतालीस काम करेंगे, ठीक है। अब वो बोलता है कि दोनों मिलते हैं तो इकतालीस काम करेंगे, टोटल काम इतने दिन में पूरा हो जाएगा। पर उसे कितना काम कराना है, सात गुना काम कराना है। तो 28 को 7 से गुणा करता हूं तो 196 आ जाएगा, और 196 बाय 41 मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। 196 बाय 41 आपका आंसर हो गया। तो ये आने वाला बदलाव है, आने वाले पेपर में आपको सेम टू सेम ऐसे क्वेश्चन मिलने वाले हैं। केवल क्वेश्चन पे मत जाइए, एक गहराई समझिए कि एग्जामिनर की सोच क्या कह रही है। वो कभी परसेंटेज में, कभी इतने गुना, कभी इतना रेशियो, कभी वो जो फ्रैक्शन है उसे ही तोड़ तोड़ के लिख रहा है, कभी ऐसा कर रहा है एक्स और वाई में बना रहा है। तो इन चीज़ों की आदत डालनी पड़ेगी। अगर आप प्रीवियस ईयर ही करके जाएंगे केवल तो कुछ नहीं होने वाला एग्जाम में, ये ध्यान रखिएगा। एक और क्वेश्चन लेते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। आज तक किसी ने ऐसा क्यों नहीं सोचा कि भाई ऐसा भी हो सकता है? हम हमेशा पढ़ते हैं कि ए ने काम किया बीस दिन में, बी ने किया तीस दिन में, सी ने किया चालीस दिन में, तो तीनों मिलके काम कितने दिन में करेंगे, या तीनों मिलके इतने परसेंट काम कितने दिन में करेंगे, या तीनों मिलके इतना भाग काम कितने दिन में करेंगे। ये क्वेश्चन बनता है। अब भाई ये जो दिन है ये फ्रैक्शन में क्यों नहीं हो सकते? यही बदलाव है इसके अंदर। अगर आप ध्यान से देखें, ए ने काम किया तीन बटे सात दिन में, बी ने किया पांच बटे चौदह दिन में, और सी ने किया पंद्रह बटे अट्ठाईस दिन में। अगर आप एलसीएम लेते हैं तो ऊपर वाले का एलसीएम, एचसीएफ लेते हैं तो नीचे वाले का एचसीएफ, ठीक है। अब मैं एफिशिएंसी निकालता हूं तो ये पांच आ जाएगा। अगर मैं एफिशिएंसी निकालता हूं तो डिवाइड बाय पांच बाय चौदह, पांच से कटेगा तीन आ गया, तीन दूनी छह आ गया। अब मैं इससे निकालता हूं पंद्रह से पंद्रह कटेगा, चार आ जाएगा, ठीक है। तो छह चार दस पांच पंद्रह, तीनों मिलके पंद्रह काम करेंगे एक दिन में, ठीक है। काम कितना कराना है, पंद्रह बटे सात।
तो इतने दिन लगेंगे पूरा काम करने के लिए, एक बटा सात। पर आपको क्या निकालना है, एक सात काम कराना है, वन बाय सेवन से ही मल्टीप्लाई कर दूंगा तो एक बटा उनचास मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, वन बाय फोर्टी नाइन मेरा आंसर हो गया। मैंने बोला था केवल सात क्वेश्चन कराऊंगा और सात क्वेश्चन में आपको मजा आ जाएगा, आपको समझ आ जाएगा कि पूरा जो चल रहा है जमाने में, कॉम्पिटिटिव जमाने में, वो क्या है एक्चुअली, वो किस सोच पे बेस चल रहा है, वो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। ऐसा क्यों नहीं हो सकता, ये डेसिमल में भी हो सकता है, point three four, point three five मैं क्यों नहीं ले सकता ऐसे। तो अब वही दिन बचे कि भाई ये यहाँ पर फ्रैक्शन में, डेसिमल में, रूट में, किसी में भी आ सकता है। अगला देखिए, ये क्वेश्चन आईसीआर के क्वेश्चन का एक पैटर्न है। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एग्जामिनर और क्या कर रहा है, कॉम्बिनेशन बना रहा है क्वेश्चन के। कॉम्बिनेशन पे मैं लगातार करा रहा हूं, आप देखें अगर पुराने रेशियो एस आई सी आई या S C F L C M, मैंने बताया कि कॉम्बिनेशन देगा आने वाले टाइम में, कॉम्बिनेशन पे ही एक तरीके से ये क्वेश्चन है। ध्यान से देखिए, ए और बी मिलकर कितने दिन में करता है किसी काम को, एक्स दिन में। ए करता है एक्स प्लस एट में और बी करता है एक्स प्लस थर्टी टू में। तो एक फिक्स पैटर्न का क्वेश्चन है जिसमें हम हमेशा निकालते हैं कि एक्स की वैल्यू क्या आएगी, root thirty two into eight हो जाएगी, जो कि दो सौ छप्पन हो जाएगा, सोलह आ जाएगा। ठीक है, ये हम हमेशा कर लेते हैं, एक्स की वैल्यू सोलह आ गई। अब ए और बी मिलकर दस मिनट काम करते हैं और शेष काम सी करता है। अब ध्यान से देखिए, बहुत ध्यान से देखना है आपको क्या बोल रहा है वो। ए और बी मिलकर दस मिनट काम करते हैं, दस मिनट में कितना काम कर लेंगे, इतना, यानी पांच बटे आठ। काम कितना बचा, तीन बटे आठ। वो कौन कर रहा है, सी कर रहा है। कितनी देर में, साढ़े चार मिनट में। तो सी पूरा काम कितनी देर में करेगा, इसका डेढ़ गुना, इसका डेढ़ गुना, यानी बारह। तो अब मेरे सामने इंफॉर्मेशन है कि ए प्लस बी किसी काम को सोलह दिन में करते हैं, सोलह मिनट में करते हैं, सी उस काम को बारह मिनट में करता है। तीनों मिलकर, ये तीन आ गया, ये चार आ गया, तीनों मिलकर करेंगे अड़तालीस बटे सात समय में, मिनट में। और आपको पूरा काम नहीं करवाना, सात बटा बीस पार्ट कराना है। तो सात से सात कटा, चार से कटा बारह, चार से कटा पांच, बारह बटे पांच। बारह बटे पांच कहां पर है, ए ऑप्शन में है। ए ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ट्वेल्व बाय फाइव आपका आंसर हो गया। ठीक है, अब देखिए हम करते हैं यहां तक, फिर हम ज्यादा से ज्यादा ये कर लेते हैं, ए और बी की इंफॉर्मेशन निकाल लेते हैं। यहां उसने क्या बोला, यहां उसने एक क्वेश्चन के अंदर दूसरा क्वेश्चन ऐड कर दिया, तब जाके एग्जाम में दिया। ये एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है, और यही क्वेश्चन मैंने ट्रांसफॉर्म किया है आपका टाइम एंड वर्क में, पाइप एंड सिस्टम में आया बेसिकली ये क्वेश्चन। ऐसा ही एक क्वेश्चन और है, वो है ये आपके सामने।
और ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं, अगर आपने पहले नहीं देखे हुए और एकदम सरप्राइजिंगली देखते हैं तो आपको लगेगा इस बार पेपर बहुत मुश्किल आया है, और मुश्किल इनमें कुछ भी नहीं है। ठीक है, एक बार दोबारा से एक बार देखते हैं इस वाले क्वेश्चन को। ए बी से छह दिन अधिक लेता है, अगर ये एक्स लेगा तो ये एक्स प्लस छह दिन लेगा। बी काम शुरू करता है, उसके बाद ए ले लेता है उससे चार दिन बाद। चार दिन ए ने काम किया, उसके बाद बारह दिन बी ने काम किया, तब जाके काम पूरा हुआ। ए और बी मिलकर साढ़े बासठ परसेंट काम को कितने दिन में करेंगे? बहुत अच्छा क्वेश्चन, जो कि मैं एलसीएम से नहीं बना पाऊंगा। ए ने चार, बी ने चार दिन काम किया, ए ने बारह दिन काम किया, तब जाके काम क्या हुआ, पूरा हुआ, तब जाके वन यूनिट बनी। ठीक है, इस पे बेस क्वेश्चन है ये। जबरदस्ती का एलसीएम मेथड लगाऊंगा फालतू में बड़ा पड़ जाएगा। यहाँ सीधा सीधा दिख रहा है, देखिए इस इक्वेशन को मैं सॉल्व करना आपको लगातार सिखाता हूं। जब ये वैल्यू वन है तो दोनों वैल्यू जो आएंगी ये ये इससे बड़ी आएंगी ऊपर वाली से। ठीक है, x की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, छह तो नहीं रख सकता, ये वन बन जाएगा। बारह रख, आठ रखता हूँ, आठ भी नहीं रख सकता, बारह रखता हूँ। अगर मैं x की जगह बारह रखता हूँ, ध्यान से देखिए, तो एक तिहाई दो तिहाई एक बन जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन में जो दिक्कत आती है ना, वो ये सॉल्व करने में आती है। मैं वो सॉल्व करने का तरीका सिखा रहा हूं आपको। तो x की वैल्यू मेरे सामने आ गई क्या, बारह। ठीक है, x की वैल्यू आपके सामने बारह आ गई, यानी b उस काम को बारह दिन में कर सकता है और a उस काम को अट्ठारह दिन में कर सकता है। दोनों मिलके करेंगे तो कितने समय में कर देंगे, छत्तीस बटा पांच दिन में कर देंगे। पर मेरे को तो पूरा काम कराना ही नहीं है, साढ़े बासठ प्रतिशत काम कराना है, जो कि पांच बटे आठ हो गया। पांच से पांच कटेगा, ये आपका साढ़े चार आ जाएगा, आठ चौक बत्तीस और चार, बिल्कुल साढ़े चार आ गया। साढ़े चार का मतलब है सी ऑप्शन, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक बार दोबारा से देखिए सारे क्वेश्चन जो मैंने आज डिस्कस करे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन था हमारे सामने ये, इसमें मैंने बताया कि एफिशिएंसी बढ़ घट सकती है, दिमाग में रखिए। ठीक है, और ये बाद में मैंने ये भी बताया कि यहाँ पर भी वो होल वर्क तो लिखा है मैंने, जरूरी नहीं है वो होल वर्क ले, वो इतने परसेंट भी पूछ सकता है। अगला, अगले में आज तक हम ये नहीं देखते थे ऑफ, तो ये बदलाव मैंने इसके अंदर दिखाया है आपको। फिर उसके बाद मैंने आपको यहाँ पर ये भी बताया कि जो पूरा काम था उसे मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। ठीक है, इसके लिए तैयार रहिए, कभी भी आ सकता है ऐसा।
उसके बाद अगला, अगले में आपको ये बताया गया कि इतने इतने वर्क दिया जाता था, उसके बाद ए और बी के बारे में पूछ लिया जाता था। पर यहाँ पर क्या है कि भाई दो बटा पाँच इतने में कर रहा है तो पहले आपको वन थर्ड और टू सेवन्थ निकालना पड़ेगा। फिर एक्स और वाई में क्वेश्चन चला गया। उसके बाद मैंने आपको बताया कि भाई वो ऐसे भी पूछ सकता है, ऐसे भी पूछ सकता है, x square plus y square कुछ भी पूछ सकता है, y minus x, x plus y का कितना परसेंट है ये भी पूछ सकता है। ये बदलाव इसके अंदर। अगले वाले में मैंने क्या बताया, मैंने आपसे बोला कि अभी तक हम सीधा सीधा लेते थे, इसलिए सीधा सीधा इंटीजर आता था, यहाँ ये फ्रैक्शन में आ गए दिन, ठीक है, तो फ्रैक्शन में दिन आ गए यहाँ पर, इस तरीके का क्वेश्चन कराया। और इसी पे बेस एक और क्वेश्चन था ये वाला, मैंने आपको बोला कि यार यहाँ पर हम 20 30 40 लेते हैं तो 20 30 40 ही जरूरी थोड़ी है, फ्रैक्शन भी तो आ सकती है, डेसिमल भी तो आ सकता है, रूट भी तो आ सकता है, तैयार रहिए इस चीज के लिए। अगला क्वेश्चन ये, इसमें मैंने कॉम्बिनेशन बताया कि दो क्वेश्चन को कंबाइन करके एग्जामिनर ने ये क्वेश्चन डाला है, ठीक है। उसके बाद एक और क्वेश्चन था हमारे सामने ये, जिसके अंदर आपको ये बताया कि भाई ये इस तरीके से ही करना पड़ेगा, अगर मैं एलसीएम मेथड लगाऊंगा तो बड़ा पड़ जाएगा। अब इस मेथड में दिक्कत क्या आती है कि पूरी क्रॉस इक्वेशन सॉल्व करना, इक्वेशन बनाना। तो मैंने आपको बताया कि भाई ये इक्वेशन सॉल्व कैसे होती है। मैंने आपको बोला ये वन है, वन का मतलब है ये वैल्यू बड़ी होंगी ऊपर वाली वैल्यू से, तो आठ रखता हूं तो बात नहीं बनेगी, मेरे को ऐसे नंबर देखना है जो चार से कटे, बारह रखता हूं तो सेटिस्फाई हो रहा है, तो बारह एक्स की वैल्यू आ गई। उसके बाद आगे वाली चीज मैंने निकाल ली और लास्ट में भी एग्जामिनर ने साढ़े बासठ परसेंट काम पूछा, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की क्लास time and work की, समय और कार्य की। उम्मीद करता हूं बदलाव 2022 की ये क्लास आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा जरूर, जिससे कि मैं और भी टॉपिक की बदलाव 2022 की क्लासेस आपके लिए लाऊं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सात क्वेश्चन केवल कराए मैंने, सत्तर क्वेश्चन नहीं कराए, पर ये सात क्वेश्चन आपकी सोच को पूरी तरीके से खोल देंगे। जिसने पूरा भी पढ़ा हुआ है ना time and work, 500 क्वेश्चन भी कर रखे हैं, उसमें उसको भी इस सात क्वेश्चन में सीखने के लिए बहुत कुछ मिलने वाला है। जय हिंद।